तो दोस्तों आज हम लोग फॉर्म भरने वाले हैं Diploma Lateral Entry, यानी कि जो कैंडिडेट ट्वेल्थ क्लास पास कर चुके हैं उस कैंडिडेट के लिए ये है कि फॉर्म वो कैसे भर सकते हैं। प्लस पॉइंट है जो आईटीआई से डिप्लोमा करना चाहते हैं वो कैसे अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, चलिए हम स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाते हैं। तो गूगल पे आपको सर्च करना है the TM exam. जैसे आप the TM exam खोलेंगे ये हमारा ओपन हो जाएगा वेबसाइट, और नीचे कीजिएगा देख सकते हैं Jharkhand diploma lateral entry admission 2021, इसे आप क्लिक कीजिएगा। तो जैसे आप इसको क्लिक कीजिएगा ये पोस्ट ओपन होगा और जो कुछ भी बेसिक डाटा डिटेल्स है, मान लीजिए आपका एलिजिबिलिटी के कौन कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ सब लिख के रखा हूँ, आके आप लोग आराम से पढ़ लीजिए, ठीक है। अभी मैं आपको फॉर्म भर के दिखाने वाला हूँ। देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन, क्लिक here, तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ, डायरेक्ट इसको कट करता हूँ। उसके बाद देखिए मेरा पेज जो है लोड हो जाएगा। ये देखिए, देखिए 16 अगस्त से फॉर्म फिलअप स्टार्ट है और 30 अगस्त को लास्ट है। किसका? Diploma entrance competitive examination lateral entry. तो यहाँ पे फर्स्ट आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, फिर आप लॉगिन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं रजिस्ट्रेशन में क्लिक करता हूँ और अपने आप को रजिस्टर करता हूँ। उसके बाद तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ बेसिक डाटा डिटेल्स है, मैं यहाँ फटाफट से ये डिटेल्स भर लेता हूँ। उसके बाद एक एक करके मैं आपको सब कुछ क्लियरली बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने जो है डिटेल फिलअप कर लिया है। सबसे पहले यहाँ पे अपना नाम फिलअप किया है और फिर से कंफर्म अपना नाम पे एक बार क्लिक किया है। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है जो आपके क्लास टेंथ सर्टिफिकेट में नाम है उसी को लिखना है, कुछ प्रेफिक्स आपको यूज नहीं करना, जैसे कि मिस्टर और मिसेस, ठीक है। उसके बाद अपना फादर्स का नाम देना है, जेंडर मेरा मेल है मेल डालता है, जैसे आधार नंबर देना है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ देना है। उसके बाद आपको एक वैलिड ईमेल जो आपका परमानेंट यूज हो उसमें सब कुछ आपको दिया जाएगा वो आपको देना है। और डेट ऑफ बर्थ ध्यान से डालिएगा, क्योंकि ये आपका जो टेंथ क्लास के स्कूल पे जो लिखा हुआ है उसी को आपको डालना है। यहाँ पे फिर अपना ईमेल आईडी उसी को कंफर्म करना है और अपना मोबाइल नंबर डालना है। और जैसे ये सब फिलअप कीजिएंगे आप लोग, उसके बाद आपको यहाँ पे सेंड ईमेल पे आपको क्लिक करना है। ये ऑप्शन तभी इनेबल होगा जब आप अपना नंबर डालेंगे, और इसको क्लिक करके आपका मोबाइल में एक ओटीपी और ईमेल में भी एक ओटीपी आ जाएगा। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात है कि जो ओटीपी आएगा वो दोनों सेम होगा, देख सकते हैं दोनों सेम है। उसके बाद एक पासवर्ड बनाना है, जैसे देख सकते हैं हम पासवर्ड कैसे बनाए हैं, आप अपने अनुसार बना सकते हैं। और ये जो कैप्चा कोड डाला हुआ है इसको मैं फिलअप कर देता हूँ सेवन एट इतना इतना, और आई हेयर में क्लियर करके ध्यानपूर्वक सबको एक बार देख के उसके बाद सबमिट में क्लिक करूंगा, ठीक है। तो चलिए सबमिट में क्लिक करते हैं। तो देखिए ये क्लिक हो रहा है, अगर गलती होगा तो फिर से रिजाइज कर दे, देख लीजिए कुछ गलती है तो। हाँ, तो ये सिक्योरिटी कोड डालने बोल रहा है क्योंकि टाइम एक्सपायर हो गया, तो फिर से डाल लेता हूँ। क्या डालता हूँ, आपका कितना है तेरह पैंतीस संतावन, तेरह पैंतीस संतावन, ठीक है, तेरह पैंतीस संतावन। और इसको फिर से एक बार क्लिक करते हैं और फिर से इसको सब। तो दोस्तों आपको पाँच छः बार ट्राई करना पड़ेगा तब जाके आपका इस प्रकार होगा, ठीक है। आपको पाँच छः बार ट्राई करना पड़ेगा तब आपका काम बनेगा, ठीक है, क्योंकि साइट बिजी चल रहा है इसलिए शायद ऐसा हो रहा था, ठीक है। मैंने पाँच छः बार ट्राई किया तो मेरा देखिए खुल गया, लॉगिन हो गया। अभी मैं कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। अभी मेरा नेक्स्ट डैशबोर्ड देखिए ओपन हो गया। यहाँ पे मैं अपना डाल लेता हूँ फटाफट से डिटेल। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फटाफट डाल लिया अपना जो अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड जो क्रिएट किया था और कैप्चा कोड। यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। इसके बाद इसको सेव कर लेता हूँ या नहीं करूँ, कर लेता हूँ। तो देखिए ये आपका जो बटन है खुल जाएगा। देखिए यहाँ पे प्रोसीड्यूर आपको जो है यहाँ पर्सनल एजुकेशन डिटेल डालना है, फोटोग्राफ, सिग्नेचर और लेफ्ट हैंड थंब थंब इंप्रेशन और मार्कशीट और प्रीव्यू करना है, फिर पेमेंट करना है और आगे बढ़ना है। तो चलिए इसे फटाफट भर के उसके बाद फाइनली मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए मैंने जो डिटेल है वो डाल लिया है। देख सकते हैं ये डिटेल तो आपका जो पर्सनल जो आप रजिस्ट्रेशन किए थे उसी में आपका ऑलरेडी दिया हुआ था, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। यहाँ पे अपना मदर्स का नाम डालना पड़ा। यहाँ पे अपना रेसिडेंट देख सकते हैं, दो ऑप्शन था, लोकल रेसिडेंट एंड परमानेंट। तो मैं यहाँ का परमानेंट हूँ तो परमानेंट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी में देख सकते हैं बहुत सा है, लेकिन मैंने यहाँ पे बी सी वन किया है, मेरा बी सी वन है। यहाँ देख सकते हैं आप अगर ई डब्ल्यू एस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आप हो तो आप यहाँ पे यस कीजिएगा, अन्यथा आप नो कीजिएगा। यहाँ पे एनुअल फैमिली इनकम देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ रेंज तो मेरा सत्तर हज़ार से कम है तो मैं यहाँ सत्तर हज़ार से कम डालता हूँ। नेशनलिटी में कुछ नहीं करना आपको, ये ऑलरेडी फिलअप है इंडियन, ठीक है, क्योंकि इंडियन ही इसको अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पे देखिए ये option whether you are from MCQ Muslim category, तो मैं नहीं हूँ, तो इसलिए अगर आप येस हो तो येस कर सकते हो, अगर आप मुस्लिम कैटेगरी से हो तो। Do you want to avail a tuition fee waiver यानी टी एफ डब्ल्यू, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ठीक है, इसको आप ध्यान से देखिए। हर कॉलेज में कुछ सीट रहता है ट्यूशन फी। मान लीजिए आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिला तो प्राइवेट कॉलेज तो मिलेगा, तो प्राइवेट कॉलेज में जो आपका ट्यूशन फी लगता है वो आपका पूरी तरह से माफ हो जाएगा अगर आप उस रैंक पे आते हो तो, ठीक है, वही है। अब बस आपको कॉलेज का जो गवर्नमेंट कॉलेज का एडमिशन फी लगता है बस उतना ही लगता है आपको, यानी दस हजार से पंद्रह हजार में आपका पूरा कोर्स कंप्लीट, ठीक है। और पर्सनैलिटी डिसेबिलिटी में आपको नो करना है, क्योंकि अगर आप दिव्यांग कैटेगरी से हो तो आप कर सकते हो। फिलहाल मैं दिव्यांग कैटेगरी से हूँ इसलिए यस कर रहा हूँ, ठीक है। और टाइप ऑफ डिसेबिलिटी देख सकते हैं मेरा ये आई ब्लाइंडनेस, क्योंकि आपको ये ऑप्शन नहीं आएगा क्योंकि मैं दिव्यांग कैटेगरी से भर रहा हूँ। और यहाँ पे कम्युनिकेशन जो एड्रेस देख रहे हैं आप, मतलब कहाँ रहते हैं, यहाँ कम्युनिकेशन एड्रेस डालना है। और अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे टिक लगाइएगा, दोनों सेम हो जाएगा। अन्यथा अगर डिफरेंट है, मान लीजिए आपका परमानेंट एड्रेस झारखंड है और आप रह रहे हो मतलब कोई दूसरी जगह में, तो वो देना है, क्योंकि ईमेल पोस्ट वगैरह जो आते हैं वो उसके थ्रू आते हैं, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में मैंने ट्वेल्थ पास डाला है, अगर आप आईटीआई की हो तो आईटीआई पास भी डाल सकते हो, मैंने ट्वेल्थ किया है।
और ट्वेल्थ करने के बाद डिप्लोमा करना चाहते हैं, इसीलिए देख सकते हैं यहाँ पे मैंने स्टेटस पास्ट और झारखंड बोर्ड से किया है और 2015 में पास आउट हूँ। और टोटल मार्क्स यहाँ पे 500 मेरा था और ऑब्टेन मार्क्स 320 था और 64 परसेंट मेरा यहाँ पे अटेम्प्ट था। उसके बाद देख सकते हैं रोल नंबर या एनरोलमेंट जो है मेरा ये रोल नंबर ये है और कॉलेज का नाम मेरा इन बीबीएम इंटर कॉलेज बलियापुर है और जो इंस्टीट्यूट का एड्रेस है वो बलियापुर है। तो यहाँ पे क्लियर करता हूँ और एक बार दो तीन बार आप चेक कर लीजिएगा, ऐसा नहीं कि फट फट से कर दिए, ठीक है ना। बहुत से लोग गलती कर रहे हैं, एडिट का ऑप्शन नहीं है, ध्यान से फॉर्म को भरिएगा। हालांकि ये सब मोबाइल में ही कर सकते हैं, पिछला वीडियो में मैंने दिखाया आपको कि आप कैसे मोबाइल से भर सकते हैं। और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है आपको, तो आपका डाटा जो है सेव हो जाएगा। अब ये नेक्स्ट प्रोसीड्यूर में आपको जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। तो जितने देख सकते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स आपका अपलोड करना है, तो मैं फटाफट अपलोड करके जो भी डिटेल है मैं आपको देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लिया है। यहाँ पे ध्यान से आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा कि आपका फोटो जो है देख सकते हैं 15 से 100 के बी के बीच होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उस पर कान वगैरह क्लियर क्लियर दिखना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अपना सिग्नेचर मैंने अपलोड कर लिया है, जो कि 10 के बी से 30 के बी होना चाहिए और वेल स्क्रीन स्कैन किया हुआ होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप धुंधला कर दो। उसके बाद अपना लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन यहाँ डाल दीजिएगा, जो कि आपका जेपीजी फॉर्मेट में होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में आपको डालना है अपना क्लास का मार्कशीट, क्लास ट्वेल्व का मार्कशीट यहाँ पे डाल दीजिएगा। और डालने के बाद देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक ऑप्शन खुल जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे बस अभी मार्कशीट को डाल लेता हूँ, इसको डाला नहीं हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे अपलोड कर दूंगा इसको, ठीक। तो अभी मैंने अपना डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर लिया है, आप चाहो तो यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो, ठीक है, कि सही है कि नहीं। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, तो मैं क्लिक करता हूँ और आगे बढ़ जाता हूँ। हालांकि ये फॉर्म भरना बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं प्रीव्यू, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ प्रीव्यू दिख रहा है आपको कैसे आप डाले हैं, सब कुछ सही है कि नहीं, मैंने क्या क्या अपलोड किया देख सकते हैं। और फाइनली यहाँ क्लिक करना है और पेमेंट में पेज में जाना है। ये अगर आप ध्यान से देख लीजिए, कोई चीज़ अगर गलती है तो एक बार और गौर से देख लीजिए कि हाँ भाई मेरा यहाँ गलती है, तो आप यहाँ से फिर से एडिट कर सकते हैं, अन्यथा इसके बाद एडिट का ऑप्शन भूल जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। तो मैं तो यहाँ दिव्यांग कैटेगरी से भरा हूँ तो पेमेंट का मुझे जरूरत है नहीं, फिर भी देखता हूँ क्या दिखाता है। आप लोग का जो फी है आप लोगों को पता है साढ़े छः सौ और है ना, जो आपको पता है। यहाँ पे मैं कंफर्म करता हूँ, देखिए मेरा जनरेट स्लिप हो जाएगा और इस प्रकार इसको मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे को पेमेंट करने का ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं दिव्यांग कैटेगरी से हूँ। जैसा कि आपको पता है दिव्यांग कैटेगरी का फ्री में फॉर्म फिलअप होता है। देख सकते हैं आपको बस यहाँ पे जो है अमाउंट पेड करना है, जो भी आपका अमाउंट है, जैसा कि आप हमारे वेबसाइट से पढ़ चुके हैं। तो मैं इसको एक प्रिंट ले लेता हूँ और फाइनली इसे सब सेव कर लेता हूँ।
तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए bye and thank you very much for watching this video.